हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नहे वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाईस कि Samsung Galaxy A55 5G फोन में आप लोग वायरलेस चार्जिंग को कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A55 5G फोन है और इस फोन में जो आपको wireless चार्ज करना है अगर आपका जो यह फोन है इसमें wireless charging नहीं हो रहे हैं आप लोग जो wireless charging को share भी नहीं कर पा रहे हो आपके फोन में wireless charging हो भी नहीं रहा है या हो भी तो रहे हैं लेकिन बहुत ही slow हो रहा है आपको fast करना है तो कैसे आप लोग अपने इस फोन में wireless charging को कर सकते हो गाईज तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते है वाइरलेस चार्जिंग करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फॉन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहापर से नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपको एक ओप्शन देखने को मिलेगा गाईस बैटरी का तो इस बैटरी के ओप्शन पे क्लिक कर दीजे क्लिक करने के बाद यहापर से नीचे स्क्रोल डाउन करना है नीचे आपको एक ओप्शन देखने को मिलेगा गाईस वाइरलेस पावर शेरिंग का तो इस वाइरलेस पावर शेरिंग पे क्लिक कर दीजे तो देख सेय다면 wirelessPHER wizard शेरिंग लिखा भी ब्हुँआ है अब आप लोग किसी भी जो है अपने डिवाइस को चार्ज कर सकते हो उसके बाद आपको बेक आना है और यहाँ पर आपको और यह आपके फॉन में फास्ट वायरलेस चार्जिंग भी होने लग चाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग एक सी लिए वीडियों पसंद आये हो तो वीडियों को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर से कर लीजिए मिलते कर लेक्ट नेक्स विडियों में तब तक के लिए बापाई